हेलो एवरीवन तो ये मकर संक्रांति या तिल संक्रांत का ये स्पेशल डिश है। तो यहाँ पे मैं बादाम का लड्डू लाई हूँ। ये बादाम है और इसका लड्डू बनाने की रेसिपी बहुत ही आसान तरीका से मैं आप लोग को दिखाने जा रही हूँ। ये बहुत जल्दी ही बन जाएगी। तो यहाँ पे मैं ली हूँ बादाम। बादाम अढ़ाई सौ ग्राम मेरा बादाम है और इसे मैं थोड़ी सी भूंज लूँगी क्योंकि इसका छिलका आसानी से उतर जाएगी अगर इसे मैं भूंज लूँगी तो। तो देख सकते हैं मूंगफली वाला बादाम है। और इसे गाइज़ ये जो मकर संक्रांति है, इसमें तिल का लड्डू, ये बादाम का लड्डू ज़रूरी रहती है। तो मैंने सोचा कि आप लोग के साथ शेयर करूँ डिश। तो बहुत ही स्पेशल डिश है तो आप लोग इसे ज़रूर देखें और फुल वीडियो देखें, आधा नहीं देखें तो ये भूंज गई है। तो इसका मैं छिलका सब निकाल ली हूँ और इसे मैं बहुत ही आसान तरीके से बता रही हूँ। तो यहाँ पे देखिए डाल रही हूँ एक चम्मच घी। तो देखिए गाइज़ अगर मेरी वीडियो पसंद आती है तो लाइक तो बनती है और कमेंट बॉक्स में बताएँ बादाम का लड्डू किसको किसको पसंद है। और मकर संक्रांति में बादाम का लड्डू कहाँ कहाँ ये स्पेशल होती है। तो यहाँ पे घी मेरा घुल गया है तो इसे मैं जितना बादाम था उतना ही मैं गुड़ डाली हूँ, अढ़ाई सौ ग्राम गुड़ डाली हूँ और इसे मैं पिघलाऊँगी और इसे देखूँगी चाशनी बना के तो पानी में इसे टेस्ट करना है। तो गाइज़ अगर मेरी वीडियो पसंद आती है तो ज़रूर लाइक शेयर करें और मेरे चैनल पे अगर नए हैं तो सब्सक्राइब करना बिल्कुल नहीं भूलें प्लीज़, और सब्सक्राइब करके ही जाएँ। तो और वीडियो आधा नहीं देखें, वीडियो फुल देखें। तो यहाँ पे देखिए मेरा ये जो गुड़ है घुल गई है, तो इसे मैं टेस्ट करूँगी कि इसका चाशनी रेडी हुई कि नहीं। तो गाइज़ यहाँ पे देख सकते हैं चाशनी मैं इस तरह से चेक करूँगी तो चाशनी बहुत सॉफ्ट हो गई है, तो ये मेरा चाशनी रेडी हो गई है। तो मैं इसे अब बादाम इसमें डाल दूँगी और बादाम डाल के इसे एक दो मिनट इसमें चलाऊँगी। तो देख सकते हैं गाइज़ कितनी आसान रेसिपी है और ये कहाँ कहाँ स्पेशल होती है कमेंट बॉक्स में बताइएगा। बिहार में तो ये स्पेशल होती है और ये कहाँ कहाँ बादाम का लड्डू मकर संक्रांति में स्पेशल होती है, तो इसे ज़रूर बनाएं घर पे। मार्केट में तो बहुत कुछ मिलती है गाइस, पर घर पे बनाने का मज़ा ही अलग है। तो देख सकते हैं ये गोल गोल हो रही है, तो इसे अब मैं उतार दूंगी और गैस का फ्लेम ऑफ कर दूंगी। तो देखिए इसे एक बर्तन में मैं निकाल ली हूँ और इसे बहुत ही आसान तरीके से गोल गोल बन जाएगी। तो थोड़ी सी मैं पानी हाथ में लगा लूँगी कि हाथ में ये चिपके नहीं, तो इसलिए थोड़ी थोड़ी हाथ में मैं पानी लगाऊंगी। तो देखिए यहाँ पे थोड़ी सी ठंडा हो जाए, ज़्यादा ठंडा नहीं हो, और इसे मैं लगा लूँगी।
तो देख सकते हैं गाइज़ यहाँ पे लड्डू इस तरह से बन के रेडी है। तो आप लोग कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा कि आपको लड्डू कैसी लगी बादाम का। तो देखिए कितनी अच्छी रेसिपी बन के रेडी है। तो ये मिलती हूँ आप लोग के साथ मैं नेक्स्ट वीडियो में। तो आप लोग कमेंट बॉक्स में बताइएगा कि किस चीज़ के आप लोग के रेसिपी चाहिए। मुझे जो समझ में आती है गाइज़ आप लोग के लिए इतना मेहनत करती हूँ। तो ठीक है, ओके गाइज़, बाय।